हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है 28 ऑफ अप्रैल 2021 और आज की डेट पे निफ्टी 50 का सबसे बड़ा गेनर बजाज फाइनेंस एक ही दिन के अंदर करीबन 8 से 9 परसेंट का हमें दमदार तेज़ी देखने को मिला। ये तेज़ी के पीछे रीज़न क्या है हम सभी को पता है। कल बजाज फाइनेंस का क्वार्टरली रिजल्ट आउट हुआ और रिजल्ट अनडाउटेडली बहुत ही शानदार आया। और उसके साथ साथ दोस्तों मोतीलाल ओसवाल की तरफ से बजाज फाइनेंस के ऊपर एक टारगेट भी दिया गया है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में कुछ टेक्निकल डिस्कशन करेंगे और आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा। दोस्तों बजाज फाइनेंस, इसके ऊपर मैं न जाने पहले पास्ट में कितने सारे वीडियो बनाया था। मेरा हर एक पोर्टफोलियो में, हर एक वीडियो में, हर एक शेयर में मैं आपको बजाज फाइनेंस जरूर रेफर करता हूँ। आपको याद होगा अगर आपने इस चैनल के हर एक वीडियो देखते हो तो मैं हर एक वीडियो में दोस्तों बजाज फाइनेंस का नाम जरूर लेता हूँ, जो कोई भी पोर्टफोलियो वाला वीडियो बनाता हूँ। तो दोस्तों आज की डेट में अगर देखा जाए निफ्टी फिफ्टी में सबसे ज़्यादा गेनर बना, करीबन आठ से साढ़े आठ परसेंट के तेज़ी देखने को मिला आज एक ही दिन के अंदर बजाज फाइनेंस के ऊपर। और पॉइंट्स के हिसाब से अगर बोले तो करीबन 400 पॉइंट के ऊपर हमें जंप देखने को मिला। पाँच सौ, पाँच हज़ार दो सौ पचपन रुपये में आज क्लोजिंग दिया। दोस्तों बजाज फाइनेंस की ये तेज़ी के पीछे क्या रीज़न है हम सभी को बताएं कि कल बजाज फाइनेंस का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ और रिजल्ट दोस्तों अनडाउटेडली बहुत ही शानदार आया। फोर्टी परसेंट के ऊपर हमें जंप देखने को मिला, साथ में बजाज फाइनेंस ने डिविडेंड भी डिक्लेयर किया। दोस्तों बजाज फाइनेंस कुछ ऐसे गिने चुने स्टॉक्स में से है जो कि अपने शेयर होल्डर को कभी निराश नहीं किया। इसलिए मैं हर, मेरे हर एक चॉइस में, हर एक स्टॉक के वीडियो में मैं आपको बजाज फाइनेंस का नाम जरूर बोलता हूँ। बजाज फाइनेंस के अंदर मैं आज से नहीं, जब बजाज फाइनेंस आपको याद होगा लास्ट एक साल पहले की बात, जब बजाज फाइनेंस यहाँ पे तीन हज़ार की लेवल पे चल रहा था, ठीक है, तीन हज़ार तैंतीस सौ, उसी लेवल से मैं आपको बोल रहा हूँ। जब से ये चैनल क्रिएट किया था अक्टूबर के महीने पे, तब से मैं आपको बजाज फाइनेंस के अंदर खरीदारी करने का राय दे रहा हूँ। आज देखते देखते ये पाँच हज़ार क्रॉस कर गया। तो दोस्तों चलिए अब मार्केट का एक बहुत बड़ा दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी की तरफ से यहाँ पे बजाज फाइनेंस के अंदर यहाँ पे रिकमेंडेशन है। यहाँ पे आप देख सकते हो मोतीलाल ओसवाल की तरफ से आया है। ये न्यूज़ है आज की डेट पे ट्वेंटी एट ऑफ अप्रैल 2021। देखिए buy Bajaj finance, Bajaj finance के अंदर खरीदारी करने का राय दिया है मोतीलाल ओसवाल, जो कि एक दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी है इंडिया के अंदर। टारगेट प्राइस जो सेट किया दोस्तों ये काफ़ी एनकरेजिंग लगा मुझे, 5800 की लेवल के ऊपर, जो कि कुछ टाइम पहले बजाज फाइनेंस इस लेवल को टच भी किया था, आपको याद होगा 5800 का लेवल, बट अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस फेस किया था एंड शेयर प्राइस नीचे आ चुका है और 5000 के नीचे भी आ गया था। और फाइनली बजाज फाइनेंस अभी पूरे जोश के साथ बाउंस बैक किया है। दोस्तों आज का ये वीडियो देखना आप मज़ा आ जाएगा।
तो दोस्तों वीडियो अगर अभी तक अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके एनकरेज जरूर करना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर करने में। अब बात आता है कि आपका आगे का रणनीति क्या रहेगा, यानी आपके पास शेयर तो होल्ड करे या सेल करके निकल जाए या यहाँ पे फ्रेश पोजीशन बनाए। दोस्तों सबसे पहले R S I index, R S I index चल रहा है 59.23, यानी अभी तक इतने तेज़ी के बाद भी ओवरबॉट जोन पे नहीं गया। अब जिनको नहीं मालूम ओवरबॉट जोन कहाँ पे होता है दोस्तों, जब R S I index 70 cross करके ऊपर चला जाता है उसे हम ओवरबॉट जोन पे कहा जाता है। यानी बजाज फाइनेंस के शेयर में अभी बहुत ज़्यादा दमखम रखता है कि शेयर और ज़्यादा ऊपर भाग सकता है। अब देखिए ये जो दौर स्टार्ट हुआ बजाज फाइनेंस के अंदर, ये कहाँ से हुआ? साढ़े चार हज़ार के लेवल। आपको याद होगा लगभग एक हफ्ता पहले मैं लगातार वीडियो बना के आपको बोला कि बजाज फाइनेंस खरीदो, बजाज फाइनेंस, बजाज फाइनेंस हर एक वीडियो पे, और देखते ही देखते आप देख सकते हो साढ़े चार हज़ार से अभी पाँच हज़ार क्रॉस करके ऊपर जा चुका है। और ये शेयर प्राइस दोस्तों अब और भागेगा। अब बात आती है कितना भागेगा। देखिए सबसे पहला जो रेजिस्टेंस मुझे लग रहा है यहाँ पे ये लेवल जो 5500 का लेवल, क्योंकि इसके पहले लास्ट टाइम आपको याद होगा जब, अ, फरवरी के महीने पे बजाज फाइनेंस अपना ऑल टाइम हाई टच किया था यहाँ पे 5800 के ऊपर जाके, तब देखिए इसमें जब गिरावट आया तो उसके बाद देखिए बार बार ये जो 5500 का लेवल है इसके ऊपर जाने की कोशिश किया। देखिए एक बार, दो बार, तीन बार, यहाँ पे चार बार भी कोशिश किया बट नाकाम रहा, बार बार टच कर रहा था और नीचे की तरफ आ रहा था। यानी ये जो 5500 का लेवल है ये एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस पॉइंट बना हुआ है बजाज फाइनेंस के लिए। अब देखिए जो लोगों के पास बजाज फाइनेंस का शेयर है तो यहाँ पे सेल करने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। गलती से भी सेल मत करना दोस्तों, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, गलती से भी सेल मत करना। बजाज फाइनेंस जैसे शेयर अगर आपको पैसे का कोई बहुत बड़ा ज़रूरत नहीं पड़ा, इमरजेंसी पर्पस, आप सेल मत करना दोस्तों। बजाज फाइनेंस को होल्ड करके रखिए, ये देखते हैं कि ये लॉन्ग टर्म में आपको कितना रिटर्न कमा के देता है, आप बस देखते जाइए। जब कंपाउंडिंग स्टार्ट होगा ना तब आप देख लेना आपका पोर्टफोलियो का जो वेट होगा। तो दोस्तों बात आते है कि आपको फ्रेश पोजीशन कौन सी लेवल पे बनाना चाहता है। देखिए आपका अगर लॉन्ग टर्म का गोल है, लॉन्ग टर्म मतलब मिनिमम आप पाँच साल या दस साल होल्ड करना चाहते हो या उससे भी ज़्यादा होल्ड करना चाहते हो, तो मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा आप इसी पोजीशन के ऊपर बनाइए, क्योंकि बजाज फाइनेंस जैसे शेयर के अंदर दोस्तों आप कभी वेट नहीं कर सकते। इसके पहले भी वीडियो में आपको बताया था, आपको याद होगा, बजाज फाइनेंस के अंदर आप हर 400 पॉइंट की गिरावट पे शेयर उठाइए। ये चीज़ मैं आपको बोला था, ये आपको याद होगा कि बाई ऑन डिप स्ट्रेटजी। आज की डेट पे बजाज फाइनेंस आपको 5200 के लेवल पे मिल रहा है, तो इसी पोजीशन पे आप कुछ माल उठाइए, एक आपके बजट के अकॉर्डिंग एक उठाइए या दो शेयर उठाइए। हो सकता है कल शेयर प्राइस में थोड़ा करेक्ट हो, गिरावट आ, गिरावट आ सकता है, ये पॉसिबल हो सकता है। और शेयर प्राइस गिरते गिरते 4700 या 800 के लेवल पे आ गया, तो उस लेवल पे आप और एक शेयर उठाइए। इसे बोलते हैं बाई ऑन डिप स्ट्रेटजी, क्योंकि बजाज फाइनेंस दोस्तों आज हो सकता है कि टेम्पोररी गिरावट दिखाई दे, जो कि कुछ टाइम पहले गिरावट दिखाई दिया था बजाज फाइनेंस की शेयर के अंदर, और ये शेयर जितना गिरे उतना मजा आया। किंतु क्यों? क्योंकि ये शेयर जितना गिरेगा उतना तेजी से दोस्तों बाउंस बैक करता है। ये देखिए छह महीने का चार्ट पैटर्न, अगर देखा जाए दोस्तों, लास्ट जब दिसंबर की टाइम पे बजाज फाइनेंस का शेयर ये 5000 का लेवल क्रॉस किया था, यहाँ पे आप देखिए, उसके बाद ये मार्च एंड अप्रैल के महीने पे ही ये 5000 का लेवल क्रॉस करके फिर से नीचे आया था। बट तब से लेके आज तक देखिए कोई बहुत बड़ा रैली नहीं आया। उसके पहले आया था, देखिए नवंबर के महीने पे ये जो रैली आया था वो इसके पहले आया था, बट दिसंबर से आज तक अप्रैल का महीना अभी खत्म होने जा रहा है, करीबन पाँच महीने हो गया बजाज फाइनेंस की शेयर के अंदर कोई बहुत बड़ा रैली नहीं आया, बट अभी आएगा। यहाँ पे शेयर प्राइस अगर इस बार यहाँ पे अगर जंप लगाया तो मोतीलाल ओसवाल ने जो टारगेट दिया हमने देखा है 5800 के ऊपर, मेरे ख्याल से वो टारगेट बहुत ही ईजिली अचीव हो जाएगा और शेयर प्राइस आराम से भाग के 6000 के ऊपर चला जाएगा। तो यही सही मौका है दोस्तों, बजाज फाइनेंस के अंदर आप शेयर उठाते जाइए। जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बताया कि एक share buy on dip strategy, हर 300-400 पॉइंट की गैप में आप एक एक करके शेयर उठाते जाइए। या तो आप दूसरे और एक स्ट्रेटेजी है जो कि है वन शेयर पर वीक, यानी हर हफ्ते एक शेयर करके उठाते जाइए, कोई भी प्राइस में हर हफ्ते एक शेयर करके उठाते जाइए, ये आपका सटीक रणनीति हो सकता है। तो दोस्तों अगर बात करें बुलिंजर बैंड का, तो बुलिंजर बैंड का जो अपर बैंड का नंबर निकल कर है 5377, देख सकते हैं दोस्तों अभी तक बोले बजाज फाइनेंस का शेयर इतना ज़्यादा तेज़ हो चुका है, उसके बाद भी देखिए यहाँ पे अभी तक ओवर बॉट जोन पे नहीं पहुंचा और उसके अंदर ही नॉर्मल जोन के अंदर ही अभी ट्रेड कर रहा है, यानी इसके अंदर दोस्तों और ज़्यादा दमखम बचता है। कल भी हो सकता है कि बजाज फाइनेंस के अंदर अगर मार्केट बुलिश ट्रेंड में रहा तो बजाज फाइनेंस के अंदर थोड़ा बहुत और तेज़ होने का चांस है, ये मैं पॉसिबिलिटी की बात कर रहा हूँ। देखिए आज की डेट पर अगर बात करें कैसा कारोबार हुआ तो बजाज फाइनेंस की शेयर प्राइस आज ओपन हुआ था 5000 के नीचे ही, ठीक है, बट थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग देखने को मिला था जो कि प्रीवियस डे क्लोजिंग था उससे कंपेयर करें तो चार हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये पे ओपन हुआ था। हाई टच किया देखिए पाँच हज़ार तीन सौ दस और आज क्लोजिंग दिया देखिए पाँच हज़ार दो सौ पचपन, यानी जो हाई है उसके आसपास ही आज क्लोजिंग दिया। लो टच किया था जहाँ पे ओपन हुआ वहीं पे ही लो, ये तो मतलब सबको सबको ही पता था। कल इतना शानदार रिजल्ट आया, चालीस परसेंट के ऊपर जंप, साथ में डिविडेंड, और बजाज फाइनेंस जैसा क्वालिटी स्टॉक जो कि कुछ टाइम से गिरावट में था, तो ये भागना ही भागना था। तो दोस्तों आज की डेट पे तीन बजे का अपडेट है, जो नंबर ऑफ क्वांटिटी ट्रेड हुआ है सतहत्तर लाख क्वांटिटी के शेयर ह्यूज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है, उनके साथ साथ डिलीवरी भी ह्यूज हमें देखने को मिला, सोलह लाख के ऊपर शेयर हमें डिलीवरी देखने को मिला, परसेंटेज ऑफ डिलीवरी 21% के करीब हमें डिलीवरी देखने को मिला। तो दोस्तों एट द एंड यही बोलूँगा, बजाज फाइनेंस जैसे क्वालिटी स्टॉक के ऊपर आपको कभी भी वेट करना नहीं चाहिए। जो स्ट्रेटजी मैंने आपको बताया बाई ऑन डिप स्ट्रेटजी या तो वन शेयर पर वीक, ये स्ट्रेटजी आपको होना चाहिए और शेयर उठाते जाइए, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें। दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो का एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।